जैश्री महंकाल जैश्री महंकाल दोस्तों आप सभी का आपके अपनी चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत स्वागत है आपका बहुत आभार है और आप जो प्यार सपोर्ट हमें प्रदान कर रहे हैं आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद जो मन की कामना हम मन में रखते हैं, जो मनों कामना हम चाहते हैं, उसे हम कैसे पूर्ण कर पाएं, सिर्फ मंतर के माध्यम से, यह बहुत यूनीक और बहुत बड़ा टॉपिक है, जो कि आपके लिए बहुत जादा महत्पूर्ण है, तो इस वीडियो को पूरा और अंतर तक आ करें, वो इसलिए सब्सक्राइब करें, ताकि आपको हमेशा इस तरह के अच्छे अच्छे वीडियो मिलते रहें, दूसरी बात है कि आप इस वीडियो को लाइक जरूर करेंगे, क्योंकि एक लाइक से मुझे बड़ा पॉजिटिव फील होता है, इसलिए चरूर इस वीड सब पर आप अपॉड्मेंट लेकर मुझसे बात कर सकते हैं, स्क्रीन की उपर नंबर चल रहे हैं, इसका शुल्क लागो है दोस्तों, अब हम आते मुद्दे की उपर कि हमें कौन से मंत्रों का जाप करना चाहिए, कौन से मंत्र हैं, जिसे की हमारी मनोकामना पूर्ण हो सक सबसे पहले सर्वसिद्धिकर मंत्र जो है वो आपका गुरू मंत्र हैं, अब आपके परास यह प्रश्न शुरू होता है कि हमने तो गुरू बनाया नहीं अपने तो आप शिव जी को गुरू माने, परम शिव जो है वो सब के गुरू है, देव के देव महादेव हैं, और उसके लिए आप कुछ तोर तरीकी यह बात भी सीख लेंगी, मंत्र जब जो है वो मन मिकिया जाता है, आप उसे बोल बोल कर जो दो से चिला के न करें वो बिलकुल गलत है, और उसको जब जब करें तब मन में जितने भी विकार हैं, जितने भी मन में नेगटिव थौट्स जो भी नकारतमकता और जो जो आप सोच रहें, उन सभी को बंद करें, मतलब पूरा कॉंसेंट्रेट, पूरा ध्यान हमारे मंत्र जब पर होना चाहिए, इसके अलावा दोस्तों आप गायतरी मंत्र का जाप कर सकते हैं, महमरत्य उन्जे मंत्र का जाप कर सकते हैं, दोस्तो सारे चीज़े आप कर रहे हैं और सब अपनी जगा हैं इसलिए जितना हो सके उतना मंत्रे जब पर ध्यान दे जितना हो सके उतना इश्वर का जब करें मंत्रों का जब करें ओम नमश्यवाई का जब करें जो भी आपको मंत्र अच्छा लगें बैटरी मंत्र महामर्त्यूंज पर दो जितना जब करेंगे आप उतना अपके लिए फाइदा मन्द होगा आपको बहुत जल्दी आपके हर मनों कमना पूर्ण होगी और इश्वर की करपा रहे ही तो अच्छा लगा लाइक करें शेयर करें